हेलो फ्रेंड्स, Tally में आज हम पढ़ेंगे परचेज सेल्स ऑर्डर। तो यहाँ पर हम देखेंगे जब हम किसी पार्टी को परचेज ऑर्डर देते हैं तो हमें कौन-कौन सी प्रोसेस करनी होती हैं। आइए देखते हैं purchase sales order. Purchase sale order करने के लिए सबसे पहले हमें F11, F2 press करना होगा। यहाँ पर हमें सेकंड ऑप्शन दिया हुआ है इनेबल जीरो वैल्यू ट्रांजैक्शन, इसको यस करना पड़ेगा और इसके बाद एंटर करते हुए नीचे आ जाएंगे। यहाँ पर दिया हुआ है इनेबल परचेज ऑर्डर प्रोसेसिंग, इसको यस करना है और इसके बाद इसके नीचे दिया हुआ है इनेबल सेल्स ऑर्डर प्रोसेसिंग, इसको यस कर लेना है और इसको यस करने के बाद एंटर करते हुए लास्ट में आ जाएंगे और यहाँ पर दिया हुआ है यूज़ ट्रैकिंग नंबर, इसको भी यस कर लेंगे और इसको यस कराने के बाद इसे एंटर करते हुए एक्सेप्ट करा देंगे। एक्सेप्ट कराने के बाद हमें पार्टी का लेजर चाहिए होगा, जिस पार्टी से हमें सामान खरीदना है या जिस पार्टी को हम सामान बेचना चाहते हैं। तो सबसे पहले परचेस करने के लिए हम एक पार्टी का लेज़र बना लेते हैं। अकाउंट इन्फो में लेज़र क्रिएट, तो यहाँ पे पार्टी का नाम अमित मल्टी स्टोर, ये हमारा अंडर सन्ड्री क्रेडिटर में जाएगा और इसे एंटर करते हुए एक्सेप्ट करा देंगे या कंट्रोल ए से भी एक्सेप्ट हो जाएगा। पार्टी का लेज़र बन जाने के बाद हम बाहर आएंगे और सबसे पहली प्रोसेस ये कि हमें परचेज ऑर्डर करना है। तो परचेज ऑर्डर की क्या प्रोसेस होती है वो देखते हैं। परचेज ऑर्डर में सबसे पहले होगा परचेज ऑर्डर, तो उसकी शॉर्ट की होती है alt plus F four. Alt plus F four करने से आपका परचेज ऑर्डर खुल जाएगा।
परचेज ऑर्डर करने के बाद पार्टी की तरफ से हमें सामान रिसीव होगा। तो सामान जब हम रिसीव करेंगे तो उसकी शॉर्ट की होगी ऑल्ट प्लस एफ नाइन, जो कि होगा हमारा रिसिप्ट नोट। रिसिप्ट नोट के बाद जो पार्टी होगी वो हमें परचेज का बिल भेज, भेजेगी, जिसे हम परचेज वाउचर में चढ़ाएंगे, यानी कि F9 press करेंगे। और परचेज बिल चढ़ाने के बाद हमें उस पार्टी को पेमेंट करना होगा, जिसके लिए हम F5 पे करेंगे। तो ये थी परचेज ऑर्डर की प्रोसेस। इसी क्रम में हम सेल्स ऑर्डर की प्रोसेस देख लेते हैं। सेल्स ऑर्डर के लिए हमें वाउचर में ही ऑल्ट प्लस F5 press करना होगा। यहाँ पे सेल्स ऑर्डर आ जाएगा, यानी जब भी कोई पार्टी हमें ऑर्डर देगी, ऑर्डर देने के बाद हमें उस माल को डिलीवर करना होगा। तो डिलीवर करने के लिए डिलीवरी नोट, जिसकी शॉर्ट की होती है ऑल्ट प्लस एफ एट। माल डिलीवर करने के बाद हमें पार्टी को बिल भेजना होगा, जो कि हमारा सेल्स वाउचर पर चढ़ेगा। और लास्ट में हमें पार्टी से पेमेंट रिसीव करनी होगी, जो कि हमारा होगा F6 receipt voucher पे। तो ये थी परचेज ऑर्डर और सेल्स ऑर्डर की प्रोसेस। अब शुरू करते हैं परचेज ऑर्डर Tally में हम कैसे पास करेंगे। तो सबसे पहले परचेज ऑर्डर के लिए ऑल्ट प्लस F4 press करते हैं। यहाँ पे हमें पार्टी का नाम देना है, जिस पार्टी को हम ऑर्डर दे रहे हैं तो उस पार्टी का नाम है अमित मल्टी स्टोर, और इसे एंटर करते हुए नीचे आ जाएंगे। यहाँ पे ऑर्डर नंबर देना है, तो ऑर्डर नंबर में हम दे देते हैं P यानी परचेज, O order, और डैश करके 001 डाल देते हैं, यानी ये हमारा पहला ऑर्डर है। यहाँ पे हम पार्टी को जो भी ऑर्डर देंगे वो चूज कर लेते हैं। कंप्यूटर क्वांटिटी 20 पीस, और यहाँ पर रेट नहीं दिया जाता है तो इसलिए इसे हम ब्लैंक छोड़ देंगे। इसके बाद दूसरा हम माउस ले लेते हैं। माउस की क्वांटिटी हमने 25, और इसमें भी रेट नहीं रहेगा इसलिए इसे ब्लैंक छोड़ते हुए एक्सेप्ट करा देते हैं। यहाँ पे हमने सिर्फ 20 पीस कंप्यूटर और 25 पीस माउस का ऑर्डर दिया है।
ऑर्डर देने के बाद इसे सिंपल एंटर करते हुए एक्सेप्ट करा देंगे। ये हमारी परचेज ऑर्डर। इसके बाद पार्टी की तरफ से हमें माल रिसीव होगा। तो हमने जो ऑर्डर दिया था वो एक जुलाई को दिया है। पार्टी की तरफ से जो हमें माल रिसीव हो रहा है वो दो तारीख को हो रहा है। तो यहाँ पे F2 करके हम डेट चेंज कर लेंगे। परचेज ऑर्डर में जब हम माल रिसीव करते हैं तो उसके लिए रिसिप्ट नोट वाउचर का इस्तेमाल करते हैं और रिसिप्ट नोट वाउचर की जो की होती है वो होती है ऑल्ट प्लस F9। यहाँ पे माल हमें अमित मल्टी स्टोर से मिल रहा है, इसलिए पार्टी नेम में अमित मल्टी स्टोर आ जाएगा और ऑर्डर नंबर पे यहाँ हमें हमारा ऑर्डर नंबर दिखाई देगा जो हमने ऑर्डर दिया था। यहाँ पे ऑर्डर नंबर और डेट दिख रही है, इसे एंटर करते हुए आगे बढ़ जाएंगे और यहाँ पर परचेज, यहाँ पे अपने आप जो हमने ऑर्डर दिया था वो आइटम उतनी क्वांटिटी में हमें दिखाई देगा। यहाँ पे इसे एंटर करते हुए एक्सेप्ट करा देंगे। इसी तरह माउस ले लिया, ट्रैकिंग नंबर में भी हम परचेज ऑर्डर नंबर जो था उसी को सेलेक्ट करते हुए एक्सेप्ट करा देंगे और यहाँ पर भी हमें रेट नहीं देना होता है। इसे सिंपल एंटर करते हुए एक्सेप्ट करा देना है। तो ये हमारी परचेज ऑर्डर और रिसिप्ट नोट की वाउचर एंट्री पास हो गई। यानी जब हमने ऑर्डर दिया उसके बाद पार्टी की तरफ से हमने माल रिसीव कर लिया। अब पार्टी हमें बिल भेजेगी जिसे हम परचेज वाउचर में चढ़ाएंगे और बिल हमें अमित मल्टी स्टोर से प्राप्त हो रहा है। यहाँ पर हमारा रिसिप्ट नोट जो था वो P U dash zero zero one के नाम से था। इसे हम सेलेक्ट करते हुए यहाँ पे अपने आप ऑर्डर नंबर आ जाएगा जो कि दिख रहा है कि एक जुलाई का है और जब रिसीव हुआ है माल वो दो जुलाई को हुआ है। एंटर करते हुए आगे आ जाएंगे। यहाँ पर हमें हमारे दोनों आइटम फिर से दिखाई देंगे और यहाँ पे ट्रैकिंग नंबर चूज करते हुए क्वांटिटी। अब जब हम बिल चढ़ाएंगे तो यहाँ पर अब कंप्यूटर का रेट हमें डालना होगा जिस रेट में पार्टी ने हमें कंप्यूटर सेल किया है। एंटर करते हुए यहाँ पर अगर कुछ डिस्काउंट मिला हुआ है तो वो डाल देंगे और एंटर कर देंगे। इसके बाद इसी तरह सेम प्रोसेस पे माउस चढ़ा देंगे और इसमें भी रेट इनपुट कर देंगे और इसे एंटर करते हुए इसे भी एक्सेप्ट करा देंगे। इसके बाद CGST और SGST लगाते हुए सिंपल इसे एक्सेप्ट करा देंगे।
तो ये थी परचेज ऑर्डर के बाद माल को रिसीव किया रिसिप्ट नोट और उसके बाद बिल चढ़ाना। बिल मिलने के बाद हम क्या करेंगे, पार्टी को सेम डेट में पेमेंट कर देते हैं, जिसके लिए हमें अकाउंटिंग वाउचर के पेमेंट ऑप्शन में जाना होगा। यहाँ पे हमारी जो पार्टी थी वो थी अमित मल्टी स्टोर, जिसे सेलेक्ट कर लेंगे और इसका जो बिल था वो था seven zero five zero two zero point five zero, जिसका हम पेमेंट कर देंगे और ये हमारा अगेंस्ट डिफरेंस में आएगा। इसे सेलेक्ट करते हुए एंटर कर देना है और यहाँ पर हम कैश ले लेंगे। इसे एंटर करते हुए एक्सेप्ट करा देना है। तो ये थी परचेस ऑर्डर की पूरी प्रोसेस। इसी तरह हम देखेंगे सेल्स ऑर्डर में हमें क्या करना है। सेल्स ऑर्डर के लिए हमें ऑर्डर वाउचर में, जिससे हमारा सेल ऑर्डर ओपन होकर के आ जाएगा। यहाँ पे हमें पार्टी का नाम लेना है, तो जो पार्टी का नाम है वो है मिस्टर राहुल सिंह। इसे एंटर करते हुए आगे आएंगे और यहाँ पे सेल्स ऑर्डर के लिए S O dash zero one डाल देंगे और इसे एंटर करते हुए पार्टी ने हमें जो ऑर्डर दिया है वो हम चूज़ कर लेते हैं। कंप्यूटर का ऑर्डर आया हुआ है और इसकी क्वांटिटी है पाँच पीस और यहाँ पे जो हमें ऑर्डर मिला हुआ है उसमें रेट नहीं दिया हुआ है, इसलिए रेट हटा देंगे और सिंपल एंटर करते हुए आगे बढ़ाएंगे। और दूसरा ऑर्डर जो हमें है इसमें वो है माउस का। माउस की क्वांटिटी है दो पीस। यहाँ से भी रेट हटाते हुए इसे एंटर करते हुए एक्सेप्ट करा देंगे। तो ये थी हमारी सेल्स ऑर्डर। सेल्स ऑर्डर मिलने के बाद हमें पार्टी को माल डिलीवर करना होगा। पार्टी को माल डिलीवर करने के लिए हमें ऑल्ट प्लस एफ एट प्रेस करना होगा, जो कि होगा डिलीवरी नोट। सेम डे ही हम पार्टी को माल डिलीवर कर दे रहे हैं और हमारी पार्टी है थी मिस्टर राहुल सिंह। पार्टी का नाम सेलेक्ट करते ही यहाँ पे हमें ऑर्डर नंबर दिखाई देगा, इसे हम सेलेक्ट कर लेंगे और सिंपल एंटर करते हुए आगे आ जाएंगे। और यहाँ पे हम देखेंगे कि जो ऑर्डर हमें मिला था वो डिलीवरी नोट में अपने आप चढ़ जाएगा।
परचेज ऑर्डर में रिसिप्ट नोट की तरह डिलीवरी नोट में भी हमें कुछ नहीं करना है। सिंपल सा इसे एंटर करते हुए और यहाँ पे ट्रैकिंग नंबर में हम परचेज ऑर्डर नंबर चूज़ कर लेंगे और इसे एंटर करते हुए आगे बढ़ जाएंगे। इसी तरह दूसरे आइटम में भी ट्रैकिंग नंबर में सेल्स ऑर्डर सेलेक्ट करेंगे और इसे एंटर करते हुए इसे भी एक्सेप्ट करा देंगे। तो ये हमारा डिलीवरी नोट कंप्लीट हो गया। डिलीवरी नोट के बाद अब हमें पार्टी को बिल भेजना होगा और जिसका बिल होगा F8 में, यानी सेल्स वाउचर में। बिल हम जो लिखेंगे वो पार्टी को लिखेंगे और यहाँ पे हमें डिलीवरी नोट नंबर मिल जाएगा जो कि हमने सेल्स ऑर्डर नंबर ही चूज़ किया था। और जैसे ही हम आगे बढ़ेंगे यहाँ पे ऑर्डर नंबर अपने आप आ जाएगा। इसे एंटर करते हुए आगे बढ़ेंगे और अब यहाँ पर हमें कंप्यूटर की क्वांटिटी पास जो ऑर्डर किया था और यहाँ पर अब हम कंप्यूटर का रेट डाल देंगे। और इसी तरह सेम प्रोसेस हम माउस के लिए भी करेंगे। यहाँ पे दो पीस माउस था, यहाँ पर इसका हम फोर नाइन नाइन रेट डाल देंगे और इसे एंटर करते हुए एक्सेप्ट कराएंगे। और उससे पहले यहाँ पर एक बार सी जी एस टी और एस जी एस टी लगा देंगे। अब इसको एंटर करते हुए एक्सेप्ट करा देना है। बिल भेजने के बाद अब हमें पार्टी की तरफ से अमाउंट रिसीव होगा जो कि हम करेंगे रिसिप्ट वाउचर में, और जो पार्टी हमें पेमेंट देगी उसका नाम है मिस्टर राहुल सिंह। और यहाँ पे जो टोटल बिल हुआ था वो था हमारा one nine two nine two seven point six four. ये पूरा अमाउंट हम रिसीव कर लेंगे और एंटर करते हुए यहाँ पे कैश या बैंक भी चूज़ कर सकते हैं और इसे एंटर करते हुए एक्सेप्ट करा देंगे। तो ये थी टैली में सेल ऑर्डर और परचेज ऑर्डर की पूरी एंट्री। कैसी लगी आपको ये वीडियो कमेंट्स बॉक्स में बताएं और हमारी वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। Thank you.